Hello everyone, welcome to my new vlog. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो है सैटरडे का और अभी सुबह के छः बजे हुए हैं और मैं जब उठी, उठ कर के बाहर देखी ना, बहुत ज़ोरों की बाहर हो रही थी बारिश। और ये बारिश अभी नहीं लगता है रात से ही हो रही है, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी पानी हर जगह हो रखा था। तो आज ना बच्चों की छुट्टी है, वैसे छुट्टी नहीं है, बच्चों के स्कूल आज हमें जाना है, तो बच्चे भी साथ में जाएंगे लेकिन क्लास नहीं लगेगी। और बस वही है, तो मुझे जल्दी जल्दी से अब सुबह के सारे काम ख़त्म करने हैं इसके बाद, क्योंकि जब कहीं जाना होता है ना तो सुबह लगता है कि जल्दी से सारे काम ख़त्म कर लो तो टाइम से सब कुछ हो जाएगा। और बस यही साफ़ सफाई वगैरह करनी है, नाश्ता बनाना है, फिर बच्चों के स्कूल जाना है बच्चों के साथ, तो आज काम भी बहुत ज़्यादा है। तो चलिए अब कर लेते हैं घर की सफाई। सबसे पहला जो काम होता है और डेली का यही काम होता है, सुबह उठ कर के घर की सफाई करना। सभी के घर में होता है, मेरे घर में भी यही होता है, डेली सुबह उठ कर के घर की सफाई करना। और मैं, मेरा जो अभी यहाँ का रूटीन है ना, वो उठ कर के सबसे पहले सफाई मैं कर लेती हूँ, फिर नहा करके फिर बाकी के मेरे काम होते हैं। तो लगभग नौ बजे तक मेरा सारा काम हो जाता है, नाश्ता वगैरह सब कुछ हो जाता है। तो अभी मैं लगा लेती हूँ पोछा। और आज मेरा काम थोड़ा सा कम हो गया है क्योंकि बाहर हो रही है बारिश, और जब बारिश होती है तो उस टाइम पे बाहर का साफ़ सफाई मुझे नहीं करना पड़ता, क्योंकि बाहर तो हर जगह पानी पानी हो रखा है। तो बस क्या करती हूँ मैं, जो दरवाज़ा है ना, दरवाज़े के पास में बस एक बाल्टी पानी डाल देती हूँ, क्योंकि थोड़ा बहुत धूल मिट्टी सी नहीं ऐसा लगता है जैसे फैल गई है, बारिश के छींटे पड़ते हैं तो। तो बस वहीं पे मैं डाल देती हूँ एक बाल्टी पानी और बाकी बाहर की सफाई नहीं होगी। और इसके बाद फिर मैंने फटाफट से झाड़ू लगा करके पोछा मार लिया है। तो आज सफाई करने में ज़्यादा समय नहीं लगा, जल्दी से मेरा घर का काम हो गया है। फिर मैं आ गई थी नहा करके नाश्ता बनाने के लिए, और बारिश अभी तो हो ही रही है कंटिन्यू। और चलिए अब जल्दी से नाश्ता बना लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर अभी सबसे पूछा गया क्या खाओगे, हस्बैंड से, बच्चों से। तो मेरा तो प्लान था कि बच्चों के स्कूल जाना है तो क्यों ना मैं आज खाना बना देती हूँ और उसके बाद फिर जाऊँगी। लेकिन जब सबसे बोला गया तो सबका, किसी का भी मन नहीं था कि अभी सुबह से पूरा खाना बने, क्योंकि दाल चावल वगैरह ना सुबह सुबह खाने की किसी की भी आदत नहीं है घर में, तो इस वजह से सबका मुंह बनने लगा। तो फिर मैंने सोचा चलो ठीक है, मैं कुछ और बना देती हूँ नाश्ते में। तो यहाँ पे अब मैं पोहा बना रही हूँ। पोहा काफ़ी दिन के बाद में बना रही हूँ और पोहा सबको अच्छा भी लगता है। तो बच्चों का भी कहना था कि मम्मा पोहा बना दीजिए, फिर आप बाद में दोपहर में फिर खाना बनाइएगा, अभी सुबह से क्यों बना रहे हैं।
तो चलिए यहाँ पर पोहा भी बन के रेडी हो गया है और नाश्ता करने के बाद मैंने रख दी थी चाय पकने के लिए और मैं चली गई थी साड़ी पहनने के लिए। आज मैं साड़ी पहन करके जा रही हूँ बच्चों के स्कूल। तो जब तक मैंने साड़ी अपनी पहनी तब तक चाय भी बन गई थी। तो चलिए पहले चाय पी लेते हैं और मेकअप वगैरह भी मैंने कुछ भी नहीं किया, पहले चाय पी लेते हैं, इसके बाद फिर रेडी हो जाते हैं। और मेरे अलावा घर में सभी लोग रेडी हो गए हैं। तो बच्चे तो रेडी हैं ही, हस्बैंड भी रेडी हैं और साथ में सासू माँ को भी तैयार कर दिया है हमने कि आप यहाँ पे क्या करेंगी घर पे अकेले, क्योंकि समय थोड़ा सा ज़्यादा लगने वाला था हम लोग को स्कूल में। इस वजह से हमने बोला कि आप भी चलिए घूम कर के आएंगी तो अच्छा लगेगा थोड़ा सा। घर में बैठे बैठे अच्छा नहीं लगता, बाहर भले ही वो कार में बैठी रहेंगी, बाहर कहीं नहीं जाएंगी। तो इसलिए हमने उनको भी रेडी कर लिया था कि आप भी रेडी हो जाइए। बस यहाँ पे चाय ख़त्म करके और मैं थोड़ा सा अपना मेकअप कर लेती हूँ और फटाफट से यहाँ पे हो गई है तैयारी। और वैसे थोड़ा सा मैं पीछे ही थी, सब लोग नीचे चले गए थे, बच्चे, सासू माँ, हस्बैंड सभी लोग चले गए थे, बस मेरा ही वेट हो रहा था। तो मैं जल्दी जल्दी से अपना ये काम ख़त्म कर लूँ। और अन्या ना अपना अम्ब्रेला वगैरह लेके जा रही है क्योंकि बाहर बारिश हो रही है, तो कह रही मम्मा हम लोग भीग जाएंगे क्योंकि कार तक जाने तक में बहुत तेज़ बारिश हो रही थी, इसलिए वो अम्ब्रेला लेकर के गई थी। तो चलिए मेकअप तो मेरा हो गया है, जल्दी ज़्यादा समय नहीं लगाया है मैंने, फटाफट ये काम मेरा हो जाता है। और फिर चलते हैं नीचे क्योंकि सब लोग वेट कर रहे हैं। और जैसे ही मैं नीचे गई ना, सब लोग मेरा मजाक उड़ा रहे थे, मुझे देख कर के हंस रहे थे क्योंकि बाहर हो रही थी बारिश और मेरा जो कैमरा है वो भी आ, मतलब चल ही रहा था वीडियो का शूटिंग। तो यही बोल रहे थे सब लोग कि देखो मम्मी का कैमरा चल रहा है अभी भी, ऐसी ऐसे टाइम पे भी मतलब बारिश हो रही है और इसको अपने वीडियो की पड़ी है। तो चलते हैं अब बाहर का देखते हैं नज़ारा। बड़ा अच्छा लगता है ना बारिश के टाइम पे जब घर से बाहर निकलो। वैसे तो मन नहीं करता है, लेकिन जब अचानक से कहीं जाने का प्लान हो जाता है तो अच्छा लगता है। इसीलिए हमने मम्मी को भी ले लिया साथ में कि आप भी चलिए थोड़ा सा घूम के आएंगी तो अच्छा लगेगा बाहर का जो नज़ारा है। और यहाँ इतना अच्छा लग रहा था ना, इधर में जो पहाड़ दिख रहे हैं ना, ये ऐसे थोड़े थोड़े से ऊपर का हिस्सा जो होता है पहाड़ों का, वो बादल से ढका हुआ था और ऐसा लग रहा था जैसे हम लोग शिमला या मनाली कहीं बाहर घूमने गए हैं, बिल्कुल वैसी फीलिंग आ रही थी। सब लोग को बड़ा मज़ा आ रहा था, बच्चे बड़ा एंजॉय कर रहे थे। मम्मा देखिए वहाँ पे बादल ऐसे नीचे तक है ऐसे करके, और पूरे जगह बस पानी पानी, हर जगह बारिश। और आज हम लोग मैचिंग का कपड़ा पहने हुए हैं, सभी का जो कपड़े का कलर है ना वो एक जैसे येलो और ब्लू में है। तो मेरे पास भी येलो साड़ी थी, मैंने भी सोचा था मैं येलो पहनूं, लेकिन फिर वो अभी मैंने कई दिनों तक पहनी है ना, कई बार वीडियो में पहनी है, इसलिए मैंने ये वाली पहन ली ब्लू कलर की। तो आज सारे लोग मैचिंग वाले ड्रेस पहने हुए हैं बच्चों का तो स्कूल यूनिफॉर्म है, लेकिन इत्तेफाक से हस्बैंड पहन लिए और मम्मी भी इत्तेफाक से पहनी है और मैंने जो है सबको देख कर के ही पहना था। तो यहाँ पर अब स्कूल जाएंगे, वहाँ पे थोड़ा सा ना टाइम लगेगा। बच्चों का भी जो एग्ज़ाम हुआ है ना, टेस्ट हुए हैं, उनके जो रिज़ल्ट आते हैं, जब उनकी कॉपी चेक हो जाती है ना, उसके लिए हमें बुलाया जाता है। तो उसमें क्या होता है ना, आप स्कूल में आकर के देख लीजिए, जो भी उसमें गलतियाँ होती हैं तो कॉपी दिखाई जाती है, उसको चेक करके और फिर फाइनल जो रिज़ल्ट, जो उनका फाइनल नंबर होता है वो उसमें ऐड किया जाता है। तो बस यहाँ पे हम लोग आ चुके थे स्कूल से। काफ़ी देर के बाद लगभग ग्यारह, साढ़े ग्यारह बज गए थे हम लोग को घर आने में। और घर आने के बाद फिर थोड़ी देर रेस्ट किए और इसके बाद फिर मैं लग गई हूँ लंच बनाने में। और अभी ना ज़्यादा कुछ बनाने का मन नहीं हो रहा था, क्योंकि ना सुबह अगर कहीं बाहर चले जाओ फिर वहाँ से आओ तो ऐसा लगता है ऐसे सिंपल सा कुछ बना दो। तो कल मैं जो मक्खन निकाली थी ना, उसमें से छाछ निकला था, तो छाछ जब भी बचता है मैं उसकी कढ़ी ही बनाती हूँ। और मम्मी जी को भी कढ़ी बहुत पसंद है, घर में बाकी तो सबको पसंद है ही। तो फिर यहाँ पे प्लान हुआ कि क्यों ना कढ़ी और चावल बना लेते हैं, तो जल्दी से बन भी जाएगा, फटाफट से, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। और मेरे पास बूंदी नहीं थी तो यहाँ पे मैं बूंदी निकाल रही हूँ। तो सबसे पहले मैं बूंदी ही निकालूंगी, उसके बाद फिर इसी कढ़ाई में कढ़ी लगा दूँगी। और कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल ही लिया है, तो इसी में फिर और तेल ऐड करके और फिर कढ़ी लगाऊंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले बूंदी निकाल लेते हैं और करछी से ही मैं बूंदी बनाती हूँ जैसे घर पे। तो थोड़ा सा अभी ना जल्दबाजी में बेसन हल्का सा गीला हो गया था, तो बूंदी कुछ इस तरीके की बन रही है। वैसे बूंदी कैसे भी बना दो और उसकी फिर कढ़ी बनाओ तो बहुत अच्छी लगती है, क्योंकि ये ताज़ी होती है ना, तो जो ताज़ा बूंदी होता है उसका टेस्ट अलग ही रहता है। बस फटाफट से मैंने बूंदी निकाल ली है। और बूंदी बनाते समय जो बेसन का घोल मैंने बनाया था ना, उसमें मैंने कुछ भी नहीं मिलाया था, ना तो नमक मिलाया था और ऐसी कोई भी चीज़ नहीं, बस पानी से बेसन को मैंने घोल लिया था और उसके बाद फिर करछी की हेल्प से मैंने बूंदी बना ली थी। और बूंदी बनने के बाद चलिए अब लगा देते हैं कढ़ी, इसमें छौंक देते हैं। तो बस मेथी दाना डाल दिया है, जीरा थोड़ा सा डालना है और राई डाल देंगे एक चम्मच। और इसके बाद इसमें दो लाल मिर्च मैंने डाल दी है और थोड़ा सा हींग का पाउडर और कुछ करी लीफ, बस सभी को फ्राई कर लेंगे। और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च और लहसुन बारीक कटा हुआ। और फिर इसमें डाल देंगे बेसन और छाछ का घोल। तो बेसन में ही मैंने छाछ को घोल लिया था और इसको पतला कर लिया था मैंने, और इसके बाद इसमें डाल देंगे। और एक्स्ट्रा पानी और इसमें डाल देना है ताकि ये थोड़ा पतला हो जाए, क्योंकि अभी ये उबलेगा तो फिर थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा।
साथ ही इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। नमक अभी नहीं डालना है, जब कढ़ी पक जाएगी लास्ट में नमक ऐड करेंगे। तो बस यहाँ पे हल्दी डाल करके इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। जब कढ़ी में उबाल आ जाएगा तो इसको धीमा कर देंगे और लगभग पाँच मिनट तक धीमी आंच में कढ़ी को पकने देंगे। जब कढ़ी पक जाएगी तो नमक और बूंदी डाल देंगे। बस यहाँ पे कढ़ी मेरी बन गई है फटाफट से और आप देख सकते हैं। और जब मैं कढ़ी बना रही थी ना, उससे पहले मैंने चावल रख दिए थे पकने के लिए और गर्मा गर्म रोटियाँ बना दी हैं। तो कढ़ी, चावल और रोटी आज का मेरा लंच जो है बन गया है। तो अभी हो गया है शाम का टाइम और दोपहर में ना मौसम ठंडा था तो मैं सो गई थी और अभी शाम को उठी हूँ। तो शाम को मेरा कपड़ों का काम बढ़ गया है क्योंकि बाहर हो रही है बारिश तो कपड़े ना बहुत सारे हो जाते हैं, फिर इनका काम थोड़ा सा बढ़ जाता है, इनको समेटना और फिर गीले कपड़ों को सुखाना, ये सब काम था मेरा यहाँ पे। तो ये वाला रूम मैं खाली कर रही थी क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सारे कपड़े रखे हुए थे पहले के ही। इनको जब हटाऊँगी तभी यहाँ पे जगह खाली होगी, फिर दूसरे कपड़े यहाँ पे आज के कपड़े डाले जाएंगे, तभी ये रात भर में सूखेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे कपड़े रखे थे, बच्चे भी स्कूल से आए थे और मैं भी, तो सबके कपड़े रखे हुए थे, दोपहर में मैंने नहीं समेटे थे। तो अब इन सभी को समेट देते हैं, जगह पे रख देते हैं। और रात का खाना बनाने में अभी काफ़ी ज़्यादा टाइम है और खाना वगैरह बनाने में फिर मैं किचन में बिज़ी हो जाऊंगी ना, तो इधर का काम फिर रह जाएगा और इसमें थोड़ा लेट हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं ये काम कर लूँगी, इसके बाद ही रात का खाना बनाने के लिए फिर जाऊंगी। तो सारे कपड़े मैंने समेट लिए हैं, जगह पे रख दिए हैं जो कपड़े जहाँ के थे। और यहाँ पे दो चेयर है मेरे पास, तो इसी में मैं कपड़े सूखने के लिए डालती हूँ। और इस वाले रूम में सामान भरा ही रहता है काफ़ी ज़्यादा, क्योंकि बच्चे भी हैं ना, तो बच्चों का भी थोड़ा बहुत जो भी क्राफ्टिंग का कुछ भी रहता है सामान वो रखे रहते हैं। और कपड़े तो पूरे रूम में ही इसमें रख, रखे रहते हैं, क्योंकि ये वाला रूम अभी खाली रहता है। तो यहाँ पे सारा सामान मुझे हटाना। और एक बार मैं ये वाला रूम ज़रूर साफ़ करती हूँ, क्योंकि ना फिर यहाँ पे बहुत ज़्यादा सामान फैल जाता है और अगर दो तीन दिन के बाद साफ़ करो तो काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। साफ़ करने का मतलब ये नहीं है, सफाई यहाँ पे डेली होती है, झाड़ू पोछा वगैरह डेली ही लगता है, बस सामान को अरेंज करना होता है। अगर एक दिन भी ना करूँ ना तो बहुत ज़्यादा मात्रा में सामान फैल जाता है और समय फिर काफ़ी ज़्यादा लग जाता है। तो चलिए पहले वाले कपड़े मैंने घड़ी करके सबको रख दिए हैं जगह पे और आज वाले सारे कपड़े मैं डाल देती हूँ। तो ये रात भर में फिर सूख जाएंगे। वैसे तो कल संडे है, बच्चों की छुट्टी है, लेकिन फिर भी तो कपड़ों का काम ख़त्म करते ही फिर मेरा खाना पीना हुआ, उसके बाद ये सारे बर्तन वगैरह मैं साफ़ कर लेती हूँ और लास्ट में किचन की सफाई हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मेरा सारा काम हो चुका है और बारिश ना अभी भी हो रही है कंटिन्यू, एक सेकंड के लिए भी बारिश नहीं रुकी है। तो मौसम बहुत अच्छा हो रखा है, ठंडा भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है मौसम। चलिए आज का ये व्लॉग यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.